भजन संहिता तिरपन, एक से छह तक। मूढ़ ने अपने मन में कहा, कोई परमेश्वर है ही नहीं। वे बिगड़ गए, उन्होंने कुटिलता के घिनौने काम किए हैं, कोई सुकर्मी नहीं। परमेश्वर ने स्वर्ग पर से मनुष्यों के ऊपर दृष्टि की ताकि देखे कि कोई बुद्धि से चलने वाला या परमेश्वर को पूछने वाला है कि नहीं। वे सब के सब हट गए, सब एक साथ बिगड़ गए, कोई सुकर्मी नहीं, एक भी नहीं। क्या उन सब अनर्थकारियों को कुछ भी ज्ञान नहीं जो मेरे लोगों को ऐसे खाते हैं जैसे रोटी और परमेश्वर का नाम नहीं लेते? वहाँ उन पर भय छा गया जहाँ भय का कोई कारण न था। क्योंकि यहोवा ने उनकी हड्डियों को, जो तेरे विरुद्ध छावनी डाले पड़े थे, तितर बितर कर दिया, तूने तो उन्हें लज्जित कर दिया इसलिए कि परमेश्वर ने उनको निकम्मा ठहराया है। भला होता कि इस्राएल का पूरा उद्धार सिय्योन से निकलता। जब परमेश्वर अपनी प्रजा को बंधुआई से लौटा ले आएगा, तब याकूब मगन और इस्राएल आनंदित होगा। यूहन्ना एक, एक से अट्ठाईस तक। आदि में वचन था, और वचन परमेश्वर के साथ था, और वचन परमेश्वर था। यही आदि में परमेश्वर के साथ था। सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ, और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई। उसमें जीवन था और वह जीवन मनुष्यों की ज्योति था। ज्योति अंधकार में चमकती है, और अंधकार ने उसे ग्रहण न किया। एक मनुष्य परमेश्वर की ओर से आ उपस्थित हुआ जिसका नाम यूहन्ना था। वह गवाही देने आया कि ज्योति की गवाही दे, ताकि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं। वह आप तो वह ज्योति न था, परंतु उस ज्योति की गवाही देने के लिए आया था। सच्ची ज्योति जो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है, जगत में आने वाली थी। वह जगत में था, और जगत उसके द्वारा उत्पन्न हुआ, और जगत ने उसे नहीं पहचाना। वह अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहण नहीं किया। परंतु जितनों ने उसे ग्रहण किया, उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं। वे न तो लहू से, न शरीर की इच्छा से, न मनुष्य की इच्छा से, परंतु परमेश्वर से उत्पन्न हुए हैं। और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया, और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता के एकलौते की महिमा। यूहन्ना ने उसके विषय में गवाही दी और पुकार कर कहा, यह वही है जिसका मैंने वर्णन किया कि जो मेरे बाद आ रहा है वह मुझसे बढ़कर है, क्योंकि वह मुझसे पहले था। क्योंकि उसकी परिपूर्णता में से हम सब ने प्राप्त किया, अर्थात अनुग्रह पर अनुग्रह। इसलिए कि व्यवस्था तो मूसा के द्वारा दी गई, परंतु अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के द्वारा पहुंची। परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, एकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है, उसी ने उसे प्रकट किया। यूहन्ना की गवाही यह है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से याजकों और लेवियों को उससे यह पूछने के लिए भेजा, तू कौन है? तो उसने यह मान लिया और इनकार नहीं किया, परंतु मान लिया, मैं मसीह नहीं हूँ। तब उन्होंने उससे पूछा, तो फिर कौन है? क्या तू एलिय्याह है? उसने कहा, मैं नहीं हूँ। तो क्या तू वह भविष्यद्वक्ता है? उसने उत्तर दिया, नहीं। तब उन्होंने उससे पूछा, फिर तू है कौन? ताकि हम अपने भेजने वालों को उत्तर दें। तू अपने विषय में क्या कहता है? उसने कहा, जैसा यशायाह भविष्यद्वक्ता ने कहा है, मैं जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हूं कि तुम प्रभु का मार्ग सीधा करो। वे फरीसियों की ओर से भेजे गए थे। उन्होंने उससे यह प्रश्न पूछा, यदि तू न मसीह है और न एलिय्याह और न वह भविष्यद्वक्ता है, तो फिर बपतिस्मा क्यों देता है?
यूहन्ना ने उनको उत्तर दिया, मैं तो जल से बपतिस्मा देता हूँ, परंतु तुम्हारे बीच में एक व्यक्ति खड़ा है जिसे तुम नहीं जानते, अर्थात मेरे बाद आने वाला है, जिसकी जूती का बंध मैं खोलने के योग्य नहीं। ये बातें यर्दन के पार बैतनिय्याह में हुईं, जहां यूहन्ना बपतिस्मा देता था। यहोशू पंद्रह, एक से तिरसठ तक। यहूदियों के गोत्र का भाग उनके कुलों के अनुसार चिट्ठी डालने से अदोम की सीमा तक और दक्षिण की ओर सीन के जंगल तक जो दक्षिणी सीमा पर है ठहरी। उनके भाग की दक्षिणी सीमा खारे ताल के उस सिरे वाले कोल से आरंभ हुई जो दक्षिण की ओर बढ़ी है, और वह अक्रब्बीम नामक चढ़ाई के दक्षिणी ओर से निकलकर सीन होते हुए कादेश बने के दक्षिण की ओर को चढ़ गई, फिर हेस्रोन के पास हो अदार को चढ़कर करका की ओर मुड़ गई। वहां से अम्मोन होते हुए वह मिस्र के नाले पर निकली और उस सीमा का अंत समुद्र हुआ। तुम्हारी दक्षिणी सीमा यही होगी। फिर पूर्वी सीमा यर्दन के मुहाने तक खारा ताल ही ठहरी, और उत्तर दिशा की सीमा यर्दन के मुहाने के पास के ताल के कोल से आरंभ करके बेथोगला को चढ़ते हुए बेतराबा की उत्तर की ओर होकर रूबेनी बोहन नामक पत्थर तक चढ़ गई, और वही सीमा आकोर नामक तराई से दबीर की ओर चढ़ गई, और उत्तर होते हुए गिलगाल की ओर झुकी जो तराई के दक्षिणी ओर की अदुम्मीम की चढ़ाई के सामने है। वहां से वह एनशेमेश नामक सोते के पास पहुंचकर एनरोगेल पर निकली। फिर वही सीमा हिन्नम के पुत्र की तराई से होकर यबूस, जो यरूशलेम कहलाता है, के दक्षिण की ओर से चढ़ते हुए उस पहाड़ की चोटी पर पहुंची जो पश्चिम की ओर हिन्नम की तराई के सामने और रपाइम की तराई के उत्तर वाले सिरे पर है। फिर वही सीमा उस पहाड़ की चोटी से नेप्तोह नामक सोते को चली गई और एप्रोन पहाड़ के नगरों पर निकली। फिर वहां से बाला को, जो किर्यत्यारीम भी कहलाता है, पहुंची। फिर वह बाला से पश्चिम की ओर मुड़कर सेर पहाड़ तक पहुंची और यारीम पहाड़, जो कसालोन भी कहलाता है, उसके उत्तरी ओर से होकर बेतशेमेश को उतर गई और वहां से तिम्ना पर निकली। वहां से वह सीमा एक्रोन के उत्तरी ओर के पास होते हुए शिक्करोन गई और बाला पहाड़ होकर यबनल पर निकली और उस सीमा का अंत समुद्र का तट हुआ और पश्चिम की सीमा महासमुद्र का तट ठहरी। यहूदियों को जो भाग उनके कुलों के अनुसार मिला उसके चारों ओर की सीमा यही हुई। यपुन्ने के पुत्र कालेब को उसने यहोवा की आज्ञा के अनुसार यहूदियों के बीच भाग दिया, अर्थात किर्यतर्बा जो हेब्रोन भी कहलाता है, वह अरबा अनाक का पिता था। और कालेब ने वहां से शेशै, अहीमन और तलमै नामक अनाक के तीनों पुत्रों को निकाल दिया। फिर वहां से वह दबीर के निवासियों पर चढ़ गया। पूर्व काल में तो दबीर का नाम किर्यत सेपेर था। और कालेब ने कहा, जो किर्यत सेपेर को मार कर ले ले उससे मैं अपनी बेटी अक्सा का विवाह कर दूंगा। तब कालेब के भाई कंजी के पुत्र ओत्नीएल ने उसे ले लिया और उसने उससे अपनी बेटी अक्सा का विवाह कर दिया। जब वह उसके पास आई तब उसने उसको पिता से कुछ भूमि मांगने को उभारा। फिर वह अपने गधे पर से उतर पड़ी और कालेब ने उससे पूछा, तू क्या चाहती है? वह बोली, मुझे आशीर्वाद दे, तूने मुझे दक्षिण देश में की कुछ भूमि तो दी है, मुझे जल के सोते भी दे। तब उसने ऊपर के सोते, नीचे के सोते दोनों उसे दिए। यहूदियों के गोत्र का भाग तो उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। यहूदियों के गोत्र के किनारे वाले नगर दक्षिण देश में अदोम की सीमा की ओर ये हैं, अर्थात कबसेल, अदेर यागूर, कीना, दीमोना, अदादा, केदेश, हासोर, यित्नान, जीप, तेलेम, बालोत, हासोरहदता, करियोथेस्रोन, जो हासोर भी कहलाता है, और अमाम, शमा, मोलादा, हसरगद्दा, हेशमोन, बेतपालेत, हसरशू, बेरशेबा, बिज्योत्या, बाला, ईहीम, असैम, अल्तोलद, कसील, होरमा, सिकलग, मदमन्ना, सनसन्ना, लबात, शिलहीम, एन और रिम्मोन, ये सब नगर उनतीस हैं और इनके गांव भी हैं।
नीचे के देश में ये हैं, अर्थात Eshtaol, Zorah, Ashnah, Zanoah, Engannim, Tappuah, Enam, Jarmuth, Adullam, Socoh, Azekah, Shaaraim, Aditaim, Gederah और गदेरोतैम, ये सब चौदह नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर Zenan, Hadashah, Migdalgad, Dilan, Mizpeh, Joktheel, Lachish, Bozkath, Eglon, Cabbon, Lahmam, Kithlish, Gederoth, Bethdagon, Naamah और मक्केदा, ये सोलह नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर लिब्ना, एतेर, आशान, यिप्ताह, अशाना, नसीब, कीला, अकजीब और मारेशा, ये नौ नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर नगरों और गांवों समेत एक्रोन और एक्रोन से लेकर समुद्र तक अपने अपने गांवों समेत जितने नगर अशदोद की ओर हैं। फिर अपने अपने नगरों और गांवों समेत अशदोद और अज्जा वरन मिस्र के नाले तक और महासमुद्र के तट तक जितने नगर हैं। पहाड़ी देश में ये हैं, अर्थात शामीर, यत्तीर, सोको, दन्ना, किर्यतसन्ना जो दबीर भी कहलाता है, अनाब, एशतमो, आनीम, गोशेन, होलोन और गीलो, ये ग्यारह नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर अराब, दूमा, एशान, यानीम, बेतपूह, अपेका, होमता, किर्यतर्बा जो हेब्रोन भी कहलाता है और सियोर, ये नौ नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर माओन, कर्मेल, जीप, यूता, यिज्रेल, योकदाम, जानोह, कैन, गिबा और तिम्ना, ये दस नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर हलहूल, बेतसूर, गदोर, मरात, बेतनोत और अल्तकोन, ये छह नगर हैं और इनके गांव भी हैं। फिर किर्यत बाल जो किर्यत्यारीम भी कहलाता है और रब्बा, ये दो नगर हैं और इनके गांव भी हैं। जंगल में ये नगर हैं, अर्थात बेतराबा, मिद्दीन, सकाका, निबशान, लोनवाला नगर और एनिगदी, ये छह नगर हैं और इनके गांव भी हैं। यरूशलेम के निवासी यबूसियों को यहूदी न निकाल सके, इसलिए आज के दिन तक यबूसी यहूदियों के संग यरूशलेम में रहते हैं। यहोशू सोलह, एक से दस तक। फिर यूसुफ की संतान का भाग चिट्ठी डालने से ठहराया गया, उनकी सीमा यरीहो के पास की यरदन नदी से, अर्थात पूर्व की ओर यरीहो के जल से आरंभ होकर उस पहाड़ी देश से होते हुए जो जंगल में है, बेतल को पहुंची, वहां से वह लूज तक पहुंची और अरेकियों की सीमा से होते हुए अतारोत पर जा निकली और पश्चिम की ओर यपलेतियों की सीमा से उतरकर फिर नीचे वाली बेथोरोन की सीमा से होकर गेजेर को पहुंची और समुद्र पर निकली। तब मनश्शे और एप्रैम नामक यूसुफ के दोनों पुत्रों की संतान ने अपना अपना भाग लिया। एप्रैमियों की सीमा उनके कुलों के अनुसार यह ठहरी, अर्थात उनके भाग की सीमा पूर्व से आरंभ होकर अत्रोतदार से होते हुए ऊपर वाले बेथोरोन तक पहुंची और उत्तरी सीमा पश्चिम की ओर के मिकमतात से आरंभ होकर पूर्व की ओर मुड़कर तांतशीलो को पहुंची और उसके पास से होते हुए यानोह तक पहुंची। फिर यानोह से वह अतारोत और नारा को उतरती हुई यरीहो के पास होकर यरदन पर निकली। फिर वही सीमा तप्पूह से निकलकर और पश्चिम की ओर जाकर काना के नाले तक होकर समुद्र पर निकली। एप्रैमियों के गोत्र का भाग उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। और मनश्शेइयों के भाग के बीच भी कई एक नगर अपने अपने गांवों समेत एप्रैमियों के लिए अलग किए गए। परंतु जो कनानी गेजेर में बसे थे उनको एप्रैमियों ने वहां से नहीं निकाला, इसलिए वे कनानी उनके बीच आज के दिन तक बसे हैं और बेगारी में दास के समान काम करते हैं।